तो फ्रेंड्स मैं हूँ Rishabh Kapoor websofttutorials dot com से। इस tutorial से फ्रेंड्स हम file upload के बारे में बात करेंगे। फ्रेंड्स मैं file upload tutorial को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दूंगा। तो इस tutorial में आपको मैं सिंपली बताऊंगा कि कैसे आप फाइल को upload कर सकते हैं और नेक्स्ट tutorial में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप file upload पे कंडीशंस लगा सकते हैं, जैसा कि फाइल साइज़ एक एम बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, फाइल खाली इमेज फाइल ही होनी चाहिए। तो वो हम नेक्स्ट tutorial में करेंगे। तो सबसे पहले मैं फॉर्म एलिमेंट बनाता हूँ, फॉर्म एक्शन इक्वल टू जहाँ पे मैं कोड लिखना चाहता हूँ, मीन्स जहाँ पे फॉर्म सबमिट होके जाएगा। तो मैं सेम पेज पे कोड लिखना चाहता हूँ तो मैं या तो इसको ब्लैंक छोड़ सकता हूँ या मैं सेम पेज का नाम लिख सकता हूँ। मैं लिखूंगा index dot P H P या मैं इसको ब्लैंक भी छोड़ सकता हूँ। तो ये जब मैं सबमिट बटन प्रेस करूँगा तो ये सेम पेज पे ही रीडायरेक्ट होके आएगा। उसके बाद है मेथड, तो मैं मेथड पोस्ट यूज़ करूँगा और इसका एक और हमारे को एलिमेंट लिखना पड़ेगा जो कि है एंग टाइप। फ्रेंड्स ये तब यूज़ किया जाता है जब आप file upload के साथ काम कर रहे हो, तो ये स्पेसिफाई करना ज़रूरी है। तो एंग टाइप होगा मींस इंक्रिप्शन टाइप, तो हम लिखेंगे multipart forward slash form hyphen data. मैं फॉर्म को बंद कर देता हूँ और सबसे पहले मैं फर्स्ट एलिमेंट लिखता हूँ। तो हम लिखेंगे इनपुट टाइप ऑफ फाइल, क्योंकि हम फाइल को upload करना चाहते हैं। इनपुट टाइप फाइल, और मैं इसको नेम देता हूँ, क्योंकि आपको पता है कि जो php में डाटा फॉर्म डाटा एक्सेस किया जाता है वो नेम एलिमेंट से किया जाता है। तो मैं इसका नेम दे देता हूँ माई फाइल। तो मैं एक और फॉर्म एलिमेंट बनाता हूँ, वो ये होगा input type of submit, value मैं देता हूँ upload और मैं इसको नेम दे देता हूँ सबमिट। अब मैं ब्राउज़र में जाता हूँ और रिफ्रेश करता हूँ, तो आप देखेंगे फाइल, ये जो हमने फाइल टाइप दिया था ये इनपुट टाइप फाइल और सेकंड है upload जो कि एक सबमिट बटन है। तो अब फ्रेंड्स मैं यहाँ पे कोड लिखूंगा, मीन जब मैं सबमिट बटन प्रेस करूंगा तो ये सेम पेज पे आएगा और ये इस कोड को चेक करेगा। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम इस सेट फंक्शन लिखेंगे। अगर हम इस सेट फंक्शन नहीं लिखेंगे तो आपको पता है अनडिफाइंड इंडेक्स की एरर आएगी। सपोज यहाँ पे मैं लिखता हूँ डॉलर अंडरस्कोर फाइल्स। जैसे फ्रेंड्स आपको पता है कि जो डॉलर्स अंडरस्कोर पोस्ट है वो पोस्ट एलिमेंट को यूज़ कर, सेलेक्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है। उस तरह से गेट, अगर यहाँ पे गेट हो तो गेट यूज़ किया जाता है। लेकिन अगर आप फाइल के साथ वर्क करना चाहते हैं, मीन्स अगर आप file upload करना चाहते हैं तो आपको डॉलर अंडरस्कोर फाइल्स यूज़ करना पड़ेगा। सपोज अगर मैं यहाँ पे डॉलर अंडरस्कोर फाइल्स इस सेट फंक्शन यूज़ किए बिना लिखता हूँ तो मैं ब्राउज़र में जाता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, तो आप देखेंगे ये एरर आएगी अनडिफाइंड इन टेक्स्ट माई फाइल। तो इसलिए हम इस सेट फंक्शन यूज़ करेंगे। तो मैं लिखता हूँ if isset dollar underscore post, तो मैं लिखता हूँ डॉलर अंडरस्कोर पोस्ट क्योंकि यहाँ पे मैंने पोस्ट यूज़ किया है। फ्रेंड्स बाकी जगह हम खाली पोस्ट ही यूज़ करेंगे, मीन्स अगर वहाँ पे इनपुट टाइप, अगर आप इनपुट टाइप टेक्स्ट है, मीन्स नेम एलिमेंट है, तो आप डॉलर अंडरस्कोर नेम ही यूज़ करोगे, लेकिन सिर्फ आप फाइल के लिए यूज़ करोगे डॉलर अंडरस्कोर फाइल्स। सपोज यहाँ पे अगर एक और एलिमेंट होता, सपोज यहाँ पे इनपुट टाइप ऑफ टेक्स्ट होता और यहाँ पे नेम होता नेम, तो मैंने क्या करना था, डॉलर अंडरस्कोर पोस्ट नेम और फाइल्स के लिए मैंने यूज़ करना था dollar underscore files my file. Means कई बार हो सकता है कि आपको कंफ्यूजन हो जाए कि मैंने जब फाइल के साथ वर्क करना है तो मैंने खाली फाइल्स ही यूज़ करना है। आप बाकी एलिमेंट्स के साथ पोस्ट या गेट ही यूज़ करेंगे जो आप मेथड यूज़ कर रहे हैं, लेकिन फाइल के साथ आप फाइल्स ही यूज़ करेंगे, डॉलर अंडरस्कोर फाइल्स। तो अब डॉलर अंडरस्कोर इस सेट हमने आ, आ, पोस्ट से हमने चेक करना है सबमिट बटन, सबमिट। तो मैं सबसे पहले देखूंगा ये सबमिट बटन प्रेस हुआ कि नहीं हुआ। तो मैं क्लिक्ड, तो मैं ब्राउज़र पे जाता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, मैं सबमिट बटन प्रेस करता हूँ, क्लिक्ड, और मैं इस नेम एलिमेंट को हटा देता हूँ। तो अब जैसे ही क्लिक होगा सबसे पहले हम फाइल को चेक करेंगे, डॉलर अंडरस्कोर फाइल्स, इसमें हम एलिमेंट जो भी इसका नेम एट्रीब्यूट है उसका नाम लिखेंगे। और फ्रेंड्स अगर मैं यहाँ पे एको यूज़ करता हूँ तो आप देखेंगे सबसे पहले मैं रिफ्रेश करता हूँ और एक फाइल को अपलोड करता हूँ। तो मैं अपलोड किया तो आप देखेंगे यहाँ पे एरे आ रहा है, क्योंकि ये खाली इसमें फाइल में एक ही प्रॉपर्टी नहीं है, इसमें मल्टीपल प्रॉपर्टीज हैं, इसलिए इसने एरे रिटर्न किया। तो एरे को प्रिंट करने के लिए, इसकी प्रॉपर्टीज को देखने के लिए हम प्रिंटर फंक्शन यूज़ करेंगे, प्रिंट अंडरस्कोर आर। तो मैं रिफ्रेश करता हूँ, अब मैं कोई और इमेज अपलोड करता हूँ, अपलोड, तो आप देखेंगे इसने एरेस रिटर्न कर दी, मीन्स सभी जो भी इसमें प्रॉपर्टीज थी उसकी रिटर्न करी। सबसे पहले नेम, जो भी फाइल का नेम था इमेज वन डॉट पी उसके बाद टाइप, जो फाइल की टाइप थी, ये एक इमेज टाइप थी जिसकी एक्सटेंशन थी पी एन जी। उसके बाद टेम्परेरी नेम, टेम्परेरी नेम आप देख सकते हैं इसने डॉट टी एम पी मीन्स कुछ टेम्परेरी नेम दिया हुआ है। फ्रेंड्स टेम्परेरी नेम क्या होता है कि जब आप फाइल को php में अपलोड करते हैं तो ये सबसे पहले फाइल को सर्वर पे एक टेम्परेरी लोकेशन पे स्टोर करता है, तो इसलिए इसने टेम्परेरी नेम दिया। उसके बाद एरर, ये जीरो इसलिए है क्योंकि इसमें कोई एरर नहीं है, इसलिए zero, means number of errors show करता है अगर आपके अपलोड सिस्टम में कोई एरर हो। उसके बाद साइज, तो ये साइज को शो कर रहा है बाइट्स में।
तो अब हम इन प्रॉपर्टीज़ को यूज़ करेंगे। तो मैं सबसे पहले इसको रिमूव कर देता हूँ। सबसे पहले मैं एक वेरिएबल बनाता हूँ डॉलर अंडरस्कोर और एफ अंडरस्कोर नेम फाइल नेम के लिए। अब मैं यहाँ यहाँ पे लिखूँगा डॉलर अंडरस्कोर फाइल्स, सबसे पहले माई फाइल, और सेकंड इसका जो एलिमेंट होगा वो होगा नेम, जो कि हम यहाँ से देख सकते हैं नेम। और अब मैं एक और वेरिएबल बनाऊंगा जिसका मैं नाम देता हूँ F T M P, temporary location के लिए, माई फाइल, और यहाँ पे है टी एम पी नेम। फ्रेंड्स हम बाकी की प्रॉपर्टीज़ भी यूज़ करेंगे, लेकिन हम नेक्स्ट tutorial में यूज़ करेंगे बाकी प्रॉपर्टीज़ जैसे कि एरर्स, साइज, टाइप, जब हम इस पे कंडीशंस लगाएंगे। और मैं एक और वेरिएबल बनाऊंगा जिसका नाम मैं रखता हूँ स्टोर, मीन्स मैं कहाँ पे इस इमेजेस को, मीन्स इन फाइल्स को स्टोर करना चाहता हूँ। तो उसके लिए सबसे पहले फ्रेंड्स आपको क्या करना पड़ेगा, आपको अपने फोल्डर में जाना पड़ेगा और यहाँ पे मीन्स जहाँ पे आपकी PHP file सेव है वहाँ पे आप एक फोल्डर बनाओगे। आप उसको कोई भी नाम दे सकते हैं। मैंने नाम दिया है अपलोड्स। मीन जब भी हम फाइल अपलोड करेंगे तो इस अपलोड्स फोल्डर के अंदर सभी के सभी फाइल स्टोर होंगे। तो मैंने नाम दिया है अपलोड्स, आप कोई भी नाम दे सकते हैं। तो मैं अपलोड्स मीन्स ये अपलोड फोल्डर में स्टोर होगी, एक फॉरवर्ड स्लैश, उसके बाद मैं डॉट लिख के यहाँ पे कंकैटिनेट करूँगा एफ नेम को। अब मैं बताता हूँ कि ये क्या करेगा। तो एफ नेम मैंने इसलिए लिखा अपलोड फोल्डर के साथ, ये स्टोर तो करेगा फाइल को टेम्परेरी लोकेशन से मूव करके लेके जाएगा अपलोड फोल्डर के अंदर, लेकिन एफ नेम से इसको पता लगेगा कि हमने किस फाइल को वहाँ पे स्टोर करना है, इसलिए हमने कंकैटिनेट करके एफ नेम यहाँ पे लिख लिया। अब फ्रेंड्स हम एक्चुअल फंक्शन लिखेंगे जो कि इन फाइल्स को मूव करेगा। तो इसका नाम है move underscore uploaded file, move underscore uploaded underscore file, then brackets, और ये दो पैरामीटर्स लेगा। सबसे पहला पैरामीटर होगा F T M P means temporary location, और दूसरा पैरामीटर होगा स्टोर, मींस टेम्परेरी लोकेशन से उठा के हम इसको किस लोकेशन पे रखना चाहते हैं। मीन्स सबसे पहले हमने फाइल अपलोड की तो इसने टेम्परेरी लोकेशन को इसने चेक कर लिया। अब इसने स्टोर फोल्डर देखा तो ये क्या करेगा, मूव अपलोडेड फाइल जो फंक्शन है ये टेम्परेरी लोकेशन से फाइल को उठा के इस जगह स्टोर कर देगा। तब हम ब्राउज़र में जाएंगे, मैं रिफ्रेश करता हूँ, जैसे यही फाइल है मैं अपलोड करता हूँ। अब हम अपलोड्स फोल्डर के अंदर जाएंगे तो आप देखेंगे फाइल वहाँ पे है। इसी तरह से फ्रेंड्स अगर हम अब यहाँ पे मैं सबसे पहले इफ़ कंडीशन लगाता हूँ जिससे आपको पता लग जाए कि फाइल अपलोड हुई है कि नहीं हुई। If move uploaded file means अगर फाइल अपलोड हो गई है अपलोडेड, तो अब हम दोबारा एक बार इसको चेक करेंगे, रिफ्रेश करें सबसे पहले, आप कोई और इमेज अपलोड करेंगे।
अपलोड, अपलोडेड। अब हम अपलोड्स फोल्डर के अंदर जाएँगे तो आप देखेंगे फ़ाइल वहाँ पे भी है। लेकिन फ्रेंड्स इसमें आप देखेंगे कि इसमें एक प्रॉब्लम है। अगर हम सेम फ़ाइल को, मींस अगर हम किसी फ़ाइल को या किसी इमेज को सेम नाम से अपलोड करते हैं तो ये क्या करेगा, जो एग्जिस्टिंग फ़ाइल है उसको ओवरराइट कर देगा। मींस जो पुरानी फ़ाइल है वो हट जाएगी, उसकी जगह नई फ़ाइल वहाँ पे स्टोर हो जाएगी। तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो नेक्स्ट tutorial में आपको मैं बताऊँगा कि कैसे आप इस प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं ताकि आपकी फ़ाइल जो है वो ओवरराइट ना हो। तो फ्रेंड्स ये था कि कैसे आप file upload कर सकते हैं php में। तो नेक्स्ट tutorial में मैं आपको बताऊँगा कैसे आप file upload पे कंस्ट्रेंट्स या कंडीशंस लगा सकते हैं। फ्रेंड्स अगर आपके जहन में अभी भी कोई क्वेश्चन अराइज हो रहा है, आप मेरे डिस्कशन फॉरम पे जा सकते हैं या आप कमेंट कर सकते हैं। मेरे tutorial को देखने के लिए धन्यवाद। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको मेरे वीडियोस के बारे में रिसेंट अपडेट्स मिलती रहे। हम नेक्स्ट tutorial में मिलते हैं।